फोटोशॉप्ड दुकान की तस्वीर ट्वीट करने के कारण ट्रोल हुआ चौरसिया। लोगों ने दीपक की भक्ति देख लिखा, तू भी पान की दुकान खोल ले, देश को तो चूना लगा ही रहा है। 2019 में कश्मीर पर लागू होने वाली धारा 370 और 35 ए के हटने के बाद से ही गोदी मीडिया एक अलग ही जोश से लबरेज दिखता आया है। कश्मीर पर शुरू से ही कॉन्स्पिरेसी थ्योरी लिखने वाले तमाम नोएडा के क्रिएटिव राइटरों ने पप्पा के इशारों पर विपक्ष के उठ रहे सवालों के जवाब में अब पहले से ही राग अलापना शुरू कर रखा है कि धारा 370 के हटने के बाद से कश्मीर में बहार है। लेकिन तमाम दिहाड़ी मजदूरों से रेस में आगे निकलने की फिराक में दीपक चौरसिया फोटोशॉप्ड तस्वीरों तक जा पहुँचा है। कश्मीर के लाल चौक की एक मिठाई की दुकान की तस्वीर को शेयर करते हुए चौरसिया ऐसा कूद रहा था कि मानो उसके चाचा ने लाल चौक ही खरीद ली हो। दीपक चौरसिया ने किसी यादव मिष्ठान भंडार की तस्वीर ट्वीट करते हुए लिखा hash tag pic of the year लोग इधर सोचते ही रह गए, यादव भाई ने कश्मीर में दुकान भी खोल ली। वाह। तस्वीरों की तकनीकी पक्ष की समझ में विकलांग चौरसिया ने जैसे ही ट्विटर पर यह तस्वीर ट्वीट की, बेचारे की बकलोली को सबसे पहला धप्पा मशहूर फैक्ट चेकर पंकज जैन ने की। पंकज जैन ने फोटोशॉप करके मार्केट में चलाए जा रहे सभी तस्वीरों को ट्वीट करते हुए लिखा, अगस्त 2019 में घोषणा के तुरंत बाद ही 6 अगस्त 2019 से ये तस्वीरें घुमाई जाने लगी। अब आप ये निर्णय लीजिए कि ये आदमी पत्रकार है या भक्त। पंकज के ट्वीट के तुरंत बाद ही ट्विटर पर लोगों का एक जत्था चौरसिया को बुरी तरह ट्रोल करने लगा। इसी क्रम में भारत नाम के एक ट्विटर हैंडल से चौरसिया के ट्वीट का जवाब आया, तू भी पान की दुकान खोल ले, फर्जी पत्रकार बनकर देश को चूना तो लगा ही रहा है। तो वहीं मैं भी गांधी नाम के ट्विटर हैंडल से रिप्लाई आया, यादव भाई ने कश्मीर में दुकान खोल ली और कौआ शौचालय में ही पड़ा रह गया। पनीशर नाम के ट्विटर हैंडल ने मोदी जी की सीख चौरसिया को देते हुए लिखा, जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। चौरसिया पत्तल चाटने की दौड़ में छब्बे जी बनने निकला था, लेकिन दुबे जी बनाकर जनता ने वापस दलाल मंडली में भेज दिया। मालिक की तस्वीर चमकाने की फिराक में चेलों का फोटोशॉप तक उतर जाने पर आप क्या सोचते हैं, हमसे जरूर साझा करें। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।